राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड निबंधात्मक श्रुतलेखन गति एक सौ शब्द प्रति minute. Be ready, three two one start. हे कृषक, तुमसे बड़ा पुरुषार्थी कौन है? तुमसे बड़ा तपस्वी भी कौन है? पैरा, तुम्हें मानव का पोषण करने के लिए स्वयं ईश्वर ने भेजा है। ब्रह्मा को जीव रूप में अन्न के साथ सृष्टि यज्ञ में आहुन करने के लिए। तुम्हें कृषक नहीं गोपाल, तुम ही वैश्य हो। तुम स्वतंत्र नहीं हो, बल्कि सृष्टि विज्ञान की एक कड़ी हो। जिस प्रकार ईश्वर मध्य योनि से बीज का खपन करते हैं, तुम भी पृथ्वी की योनि में अग्नि प्रज्वलित करके हल के द्वारा बीज बोते हो। आगे का कार्य स्वयं धरती माता करती है, तुम रक्षा करते रहते हो। पैरा, इस देश में अन्न को ब्रह्मा कहते हैं, यह तथ्य तुमसे छिपा भी नहीं है। इसी ब्रह्म को तुम हजारों लाखों मानवों के शरीर में पहुंचाते हो। इसी अन्न से शरीर में शुक्र का निर्माण होता है। शुक्र ही अगली पीढ़ी को ब्रह्म निवृत्त का बीज बनाता है और तुम ब्रह्मा विव्रत के जनक हो। सभी प्राणी अन्न से उत्पन्न होते हैं। अन्न वृष्टि यज्ञ से पैदा होता है। यज्ञ विहित कर्मा से उत्पन्न होता है। कर्म वेद से और वेद परमात्मा से उत्पन्न हो जाने पर परमात्मा ही यज्ञ है। पैरा, कृषक, तुम ब्रह्म यज्ञ के लिए अन्न सोम की आहुति देते हो। तुम भी ब्रह्म ही हो। तुम्हारी प्रकृति विश्व निर्माण की दिशा तय करती है। किसी भी यज्ञ के लिए युगल तत्व की अनिवार्यता होती है। प्रत्येक यज्ञ के पांच अवयव कहे गए हैं: अग्नि, समिधा, अंगार, विस्फुलिंग एवं हवि द्रव्य। यही अग्नि सोम युगल रूप कार्य करते हैं। संपूर्ण या ब्रह्म पांच धरातलों पर आगे बढ़ता है। सूर्य, पृथ्वी, पुरुष, अधिदैविक तथा आध्यात्मिक यज्ञों के दाम्पत्य भाव से आगे दाम्पत्य यज्ञ उत्पन्न होता है। अधिभौतिक से नया यज्ञ उत्पन्न नहीं होता है।
ध्यावा पृथ्व्य यज्ञ के आगे प्राण लक्षण तथा प्राणी लक्षण दो भाग हो जाते हैं। प्राण लक्षण यज्ञ में पृथ्वी, अंतरिक्ष व गौ ये तीन अंग हैं तथा प्राणी लक्षण यज्ञ में वृषा एवं योषा दो भाव हैं। घू लक्षण पिता एवं पृथ्वी माता जैसे प्राणी लक्षण यज्ञ संपन्न होता है, वैसे ही घू रसानुगत पुरुष पृथ्वी रसानुगत स्त्री से प्राणी यज्ञ संपन्न होता है। पैरा यहाँ यह उल्लेख करना उचित होता कि सूर्य प्रकाश रूप अग्नि प्राण से पुरुष सृष्टि पैदा होती है तथा पृथ्वी अंतरिक्ष के यात्री चंद्र प्राण से स्त्री सृष्टि उत्पन्न होती है। स्वयं चंद्रमा का प्रकाश भी सूर्य प्रकाश का परिवर्तित रूप है। मूल में भृगु एवं अंगिरा दोनों ही आपह रूप है। शरीर का वैश्वानर अग्नि ही पुरुष कहलाता है। यह शरीर ही वैश्वानर अग्नि की समिधा है। इस पुरुषाग्नि में वर्षा से उत्पन्न अन्न की आहुति दी जाती है। यह अन्न कृषक ही उत्पन्न करता है। इसी से रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र बनते हैं। यही शुक्र अगले ब्रह्म का बीज है। तुम्हें मालूम है कि अनाज के दानों में जीव पड़ने को पहले नहीं काटा जाता। पैरा तुम्हारी भूमिका इतनी मात्र सी नहीं है। जब तुम हल चलाते हो, तुम्हारी पत्नी बीजनी से बीज बोती जाती है, तब तुम कुछ गीत भी गाते हो, ईश्वर से अच्छी फसल के लिए प्रार्थना करते हो, अनाज खाने वालों के स्वास्थ्य की भी मंगल कामना करते हो। ये सारे वे ही भाव है जो एक माँ अपनी संतान के लिए खाना बनाते समय भावित करती है। भाव भूमि पर तुम ही अन्नदाता हो, पिता भी हो, संस्कृति का उद्घोष भी है कि जैसा खावे अन्न वैसा होवे मन। तुम्हारे मन के ये भाव भोक्ता तक पहुंचाए जाते हैं। पहला भोक्ता ईश्वर होता है, वह अन्नकूट चढ़ाता है। हम सब तो प्रसाद खाते हैं, दिव्य प्रसाद आगे अन्न में व्यापारी के मन के भाव जुड़ जाते हैं। पैरा तभी भी तुम जानते हो कि कलयुग के अंत में प्रलय आती है। क्या तुम भी यह समझ पाए कि इस बार प्रलय के लिए बलि का बकरा कृषक को बनाया जा रहा है। विज्ञान के नाम पर लोग धंधा कर रहे हैं, हमको तुमको भ्रमित कर रहे हैं, जो हमारी माटी को नहीं जानते, प्रकृति को नहीं जानते, अन्न ब्रह्म को नहीं जानते, सेवा करने का तथा मानव जीवन का महत्व नहीं जानते, जिनके जीने का एकमात्र सपना है पेट भरना, रिटायर होना, मर जाना, वे हमारी आस्थावान मानसिकता को विषैला बना रहे हैं और यह सब विज्ञान के नाम पर करवा रहे हैं। एक तपस्वी के सिर पर मानवता की हत्या का पाप मढ़ने का कुचक्र विराम, ताकि विज्ञान पर आँच भी न आए। पैरा, पृथ्वी पर देवों से असुर तीन गुणा होते हैं। आज की शिक्षा नित नए रक्त बीज पैदा कर रही है। लक्ष्मी के आगे चेतना सुप्त हो रही है। मानव शरीर में दानव पैदा हो रहे हैं। माँ ने संस्कार देना ही विस्मृत कर दिया, अतः तुमको भी पता नहीं कि तुम प्रलय का मोहरा बनाए जा रहे हो। तुम्हारी तपस्या कलंकित हो रही है। तुम पोषक नहीं, मानवता के संहारक बन गए हो। अन्न ब्रह्म में विष मिलाकर अन्नकूट मना रहे हो। तुम्हारी प्रार्थना धन की मात्रा ढूँढने लग गई है। इससे बड़ी भ्रांति जीवन में और हो भी क्या सकती है। अधिक उपजाओ, अधिक कमाओ, अधिक कैंसर, अधिक दवाइयाँ, पैसा, फिर वही वैज्ञानिकों के पास बीमारी का कष्ट हमारे परिवारों का, किसी सलाहकार अधिकारी का तुम्हारे साथ सुख दुख का रिश्ता नहीं है। वह तो खुद भी अंग्रेजों की तरह तुम्हें न केवल लूटता है, बल्कि तुम्हारे लिए तो आत्मा हत्या के हालात पैदा करता जाता है। बैंक, बीमा, कृषि अधिकारी की तुम प्रजा हो। इनके भ्रजमाल से बाहर निकलना तुम्हारी पहली अनिवार्यता है, नहीं तो मानव समाज पंगु और धरती भी बांझ हो जाएँगी। कीटनाशकों के कारण अपनी उर्वरा शक्ति ही खो बैठेगी।
पाप का सारा घड़ा कृषक के सिर फूटेगा विराम। असुरी शक्तियां अट्टहास करती रहेंगी पैरा। इस बीच आशा की किरण यदि है तो वह है हमारी परंपरागत खेती और गौपालन, शुद्ध मोटा स्थानीय अनाज, देशी बीज, गोबर खाद, घी, दूध की नदियां, देशी गायें, देशी आहार एवं पुरुषार्थ। ईश्वर में आस्था, अहम ब्रह्मास्मि स्वरूप। आज भीतर बैठा ब्रह्म सुप्त है, शरीर बिक रहा है, तुम ही आत्मा को पोषक हो, रक्षा करो मानवता की। दुष्टों को सुनना बंद करो, भीतर की आवाज सुनो, देश के विचार बदलेंगे, अंग्रेजों की नकल बंद होगी, हमारा ज्ञान पुनः प्रतिष्ठित होगा, युवा विचारधारा से पुनः स्वतंत्र एवं शरीर से हष्ट-पुष्ट होगा। नई उड़ान और नया आसमान, तुम और हम एक ही धरती माँ के लाडले हैं। पेड़ में लगा कीड़ा किसी एक पत्ते को नहीं, पूरे पेड़ को खा जाता है। पूर्ण विराम।